भाई आजकल तो करीना कपूर से जादा उनकी नैनी के ही चर्चे हो रहे हैं। करीना ने सैफ अलिखान से शादी की और पटोदे खांदान की बहू बनी। करीना करीना क्रिश्चेनिटी को फॉलो करती हैं। लेकिन मुझसे अक्सर बोलती थी कि अगर आप चाहें तो बेटों को भजन सुना सकती हैं। तो मैं अक्सर उनके बेटों को भजन सुनाती थी। वो मुझे खास तोर पर एक पंजाबी भजन, एक ओमकार प्ले करने के लिए भी कहती थी, उन्हें पता है कि बच्चों के आसपास का महौल पॉजिटिव होना चाहिए करीना की तारिफ करते वे ललिता कहती है, करीना अपने बच्चों से बहुत प्यार करती है, वो बहुत डिसिप्लीन है और मुझे लगता है कि ऐसा इसलिए है क्यूंकि उनकी मा भी बहुत ही डिसिप्लीन है मैंने करीना की बच्चपन को पर्सनली नहीं देखा, लेकिन जो कहा जाता है, उससे मुझे पता चला कि उनकी मा भी उनकी तरह बहुत डिसिप्लीन थी वो हमेशा उनके पढ़ाई पर ध्यान देती थी और एक टाइम टेबल बना कर रखती थी और निशित करती थी कि करीना उसका पालन करें इससे पहले ललीता ने बताया था कि उनके घर में किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होता, वो कहती हैं वो लोग बहुत सिंपल हैं, उनका मौनिंग रूटीन है कि सभी स्टाफ वही खाना खाएंगे जो सैफ करीना खाते हैं उनके घर में स्टाफ के लिए अलग से कोई खाना नहीं बनता, कितनी बार तो हमने साथ खाना खाया है इससे पहले के इंटर्वियू में करीना कपूर ने बताया था कि उनके घर में एक नियम है कि तैमूर और जे की नैनी उनके साथ बैठेंगी और साथ में खाना खाएंगी ये तैमूर ही था जिसने पूछा था कि खाना खाते समय उनकी नैनी दूर क्यों बैठी है और बाद में जे ने भी उसी के बारे में सवाल पूछना शुरू कर दिया था बता दे इन ललीता एक सेलिबरिटी नैनी है वो इशामबानी अनंतंबानी के साथ तैमूर अली खान की भी केर टेकर रह चुकी है